उनका जन्म मणिपुर राज्य के छोटे से गांव में हुआ। समाज के तरफ से उन पर हमेशा ही पढ़ाई करने का सलाह मिला, लेकिन उनके पिता ने उन्हें खेल में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। पिता से प्रेरित होकर उन्होंने फुटबॉल खेल पर इतना मेहनत किया कि 16 साल और 2 माह की उम्र में महाद्वीप टूर्नामेंट में सबसे कम उम्र की फुटबॉल खिलाड़ी बन गई। आदरणीय दोस्तों नमस्कार, मैं मनु। अभी अभी आपने जो जिंदगानी सुना, यह जिंदगानी है एक फुटबॉलर की, और आज मैं बात कर रहा हूं इसी फुटबॉलर के बारे में जिनका नाम है शिल्की देवी, जो उस भारतीय टीम की कप्तान रही जिन्होंने सेफ चैंपियनशिप जीतकर इतिहास रच दिए। तो वहीं फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप में वे डिफेंडर की भूमिका निभा रही है। साथियों, सिल्की जी की खेल प्रेम को हम दिल से सलाम करते हैं और उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।